Hello friends, good morning, welcome to one day exam target. चलिए देखते हैं आज का अपना टॉपिक। यहाँ पर हम देखेंगे कि यूपीपी की परीक्षा में प्रीवियस ईयर में किस टाइप के क्वेश्चंस आए हैं। सामान्य विज्ञान के यहाँ पर हम क्वेश्चंस देखेंगे, उसकी हम डिटेल स्टडी करेंगे बहुत अच्छे तरीके से। फ्रेंड्स, इससे हमें आइडिया लग जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और इस एग्जाम में हमें कौन सी स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए। तो चलिए हम इस टॉपिक को एकदम अच्छे से शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे मेरा कॉन्फिडेंस बढ़े और अच्छे अच्छे मैटर आप तक लेकर मैं उपस्थित हूँ। चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन बिना टाइम वेस्ट किए। वायुमंडल में कौन सी गैस सबसे ज़्यादा होती है? फ्रेंड्स, यहाँ पर एक चीज़ सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली है कि कोई भी एग्जाम हो उसका जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन होता है बहुत काम करता है। इवन वो उसमें से seventy to eighty percent question repeat होते हैं। ना रिपीट होंगे तो उसी वही मतलब उसी पॉइंट से उसी टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बस कोई दूसरा क्वेश्चन उठा लिया जाता है, लेकिन उनका फेवरेट टॉपिक वही रहता है। तो इसमें पहला ऑप्शन है oxygen, carbon dioxide, nitrogen, hydrogen. तो यहाँ हम पहले ही जानते हैं नाइट्रोजन का जो वायुमंडल में प्रतिशत है अठहत्तर प्रतिशत है, सेवेंटी एट प्रतिशत। ऑक्सीजन का इक्कीस प्रतिशत, कहीं कहीं पे तेईस प्रतिशत लिखा है तो वो भी सही होगा। और कार्बन डाइऑक्साइड का होता है जीरो पॉइंट जीरो थ्री प्रतिशत। क्लियर है। और अन्य गैसें जलवाष्प वगैरह जैसे हाइड्रोजन, हीलियम, नियान, आर्गन, ये सब कुछ सक्रिय गैसें और अन्य गैसें एक परसेंट या एक परसेंट से कम में पाई जाती हैं। जलवाष्प वगैरह भी इसमें आती है, तो ये एक परसेंट से कम पाई जाती हैं। क्लियर है। तो इसलिए हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होगा सी, क्योंकि नाइट्रोजन सबसे ज़्यादा मात्रा में पाई जाने वाली गैस है। क्लियर हो गया आपको। नाइट्रोजन से पेड़ पौधों में प्रोटीन का निर्माण होता है, जो भोजन का मुख्य अंग होता है। प्रोटीन के निर्माण में नाइट्रोजन का मुख्य रोल होता है, आप इसे ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन, हरित गृह प्रभाव, ग्रीन हाउस इफेक्ट किस गैस की अधिक मात्रा में होने से बढ़ता है? तो ऑप्शन दिया carbon dioxide, nitrogen, oxygen, argon. तो यहाँ पर ऑप्शन सही होगा कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड क्यों? पहले देखते हैं हरित गृह प्रभाव क्या है। एक प्राकृतिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा किसी ग्रह या उपग्रह के वातावरण में मौजूद गैसें वातावरण में तापमान को अधिक बनाने में मदद करती हैं। अब यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड क्यों सही, क्यों मतलब ऑप्शन में सही है? ये गैस सूर्य से आने वाली विकिरण के लिए पारगम्य होती है, जिससे कि विकिरण आर पार जा सकता है, लेकिन पृथ्वी से परावर्तित होने वाले विकिरण के लिए अपारगम्य होती है, मतलब वो नहीं जाने देती है। तो इसलिए क्या होता है कि जो वातावरण का तापमान होता है ये बढ़ाने का काम करती हैं। बात समझ में आ रही है? जैसे सूर्य से आने वाली विकिरण तो अंदर चली आती है, लेकिन यहाँ से बाहर नहीं जा पाती है, यहाँ तापमान इसलिए वायुमंडल का बढ़ जाता है। तो इसमें मुख्य रोल कार्बन डाइऑक्साइड गैस का होता है। क्लियर है?
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ताजमहल बदरंग क्यों हो रहा है? ऑप्शन दिया है नाव के विस्फोटों के कारण, गंदे खुले नालों के कारण, ज्वालामुखी के उद्गारों से निकली गैस के कारण, डी है अम्लीय वर्षा के कारण। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही है डी, अम्लीय वर्षा के कारण। अम्लीय वर्षा क्या होती है? अम्लीय वर्षा का रियल मतलब होता है उस वर्षा हिम, ओला या कोहरा से जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस के अतिरिक्त सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड होते हैं। कहने का मतलब यह सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड उस हिम में उपस्थित पानी से, वाष्प से, ओला में उपस्थित, कोहरा में उपस्थित जल वाष्प से क्रिया करके क्या बनाते हैं? ये क्रमशः सल्फ्यूरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल बनाते हैं। जब देखिए जल सल्फर डाइऑक्साइड से क्रिया कर रहा है तो सल्फ्यूरिक अम्ल बना रहा है, H two S O four. हम समीकरण को बैलेंस नहीं कर रहे हैं, बस ये बता रहे हैं किन किन से मिलकर कौन सा प्रोडक्ट बनता है। अब नाइट्रिक अम्ल कैसे बनता है? नाइट्रोजन के ऑक्साइड, नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जब पानी से क्रिया करेंगे तो ये बनाते हैं नाइट्रिक अम्ल। अब ये नाइट्रिक अम्ल और सल्फ्यूरिक अम्ल जब वर्षा की बूंदों के साथ ये ज़मीन पर गिरते हैं तो क्या होता है, ये जैसे चूना पत्थर हुआ और ये संगमरमर वगैरह हुआ तो उसको ये बदरंग करते हैं, नुकसान पहुंचाते, क्षरण करते हैं उनका। अब इनकी प्रकृति कैसी होती है? अम्लीय होती है। क्यों? क्योंकि इनका पीएच पाँच दशमलव पाँच से लेकर पाँच दशमलव सात तक होता है। सात से कम होने पर पीएच अम्लीय प्रवृत्ति होती है। क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वन्य प्राणी सप्ताह प्रतिवर्ष कब से कब तक मनाया जाता है? तो ऑप्शन में है दो से आठ अक्टूबर, यहाँ पर एक से सात अक्टूबर दिया गया था, जबकि रियल है दो से आठ अक्टूबर। अगर यहाँ पर दिया रहा है कि अक्टूबर के फर्स्ट वीक में तो भी ऑप्शन करेक्ट होगा। एक से सात जनवरी, पच्चीस दिसंबर से इकतीस दिसंबर, पंद्रह से बाईस सितंबर, तो कुछ नहीं सही है, दो से आठ अक्टूबर सही है, जो कि हमने टिक मार दिया है। ये क्यों मनाया जाता है? वन्य जीव व पर्यावरण की सुरक्षा के लिए मनाया जाता है। सबसे पहले कब मनाया गया था? सात जुलाई उन्नीस सौ पचपन को पहली बार वन्य प्राणी दिवस मनाया गया। एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, वन और वन्य जीवों को किस सूची में रखा गया? समवर्ती सूची में, जिस पे केंद्र और राज्य दोनों निगरानी कर सकते हैं, तो उसे समवर्ती सूची में रखा गया है। क्लियर है? चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। एड्स का विस्तृत रूप चुनिए। एड्स का फुल फॉर्म क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Anti Indian draft site, anti immuno deficiency syndrome, acquired immuno deficiency syndrome, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स हमारा ऑप्शन सही है सी, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। चलिए अब देखते हैं एड्स होता किससे है। एड्स रोग का कारक क्या है? एचआईवी विषाणु। पहली बात तो ये रोग किससे होता है? विषाणु से। ये आप ध्यान दीजिए, उस विषाणु का नाम क्या है? एचआईवी। ठीक है, एक पॉइंट यहाँ पर क्लियर हुआ। अब एचआईवी का फुल फॉर्म मान लीजिए यहाँ पे एड्स पूछा तो एचआईवी का पूछ लिया, ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस, ये एक पॉइंट हो गया। ठीक है, और फ्रेंड्स एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, एक दिसंबर को क्या होता है? एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है, एड्स के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए। तो एक पॉइंट ये हो गया। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और एड्स का परीक्षण किस टेस्ट से किया जाता है? उसका नाम है ELISA, enzyme linked immune solvent assay. Clear है? इस टेस्ट से पता चलता है कि रोगी को एड्स है कि नहीं है। ठीक है, अगला है डब्ल्यूबीसी, प्रतिरक्षा प्रणाली को नुकसान करता है। अब ये यहाँ पर ये पॉइंट क्या लिखा है, जो डब्ल्यूबीसी श्वेत रुधिर कणिकाएं हैं शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती हैं। तो श्वेत रुधिर कणिका में एक का नाम है लिम्फोसाइट, टी फोर लिम्फोसाइट को एचआईवी वायरस अफेक्ट करता है, नुकसान पहुंचाता है, नष्ट करता है। तो इससे क्या होती है, शरीर की प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है, शरीर की रोगों से लड़ने की क्षमता कम हो जाती है, इसलिए रोग हो जाता है। क्लियर है? ध्वनि मापने की इकाई को कहते हैं, ऑप्शन दिया है कैलोरी, फ़ारेनहाइट, न्यूटन, डेसिबल। तो हमारा ऑप्शन सही होगा डेसिबल। डेसिबल मेनली शक्ति और तीव्रता मापने की इकाई होती है, तो डेसिबल को हम सही कर देते हैं। अगर ये लिखा रहे कि ध्वनि की तीव्रता मापने की इकाई है तो डेसिबल करेक्ट आंसर होगा। तो डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार निद्रावस्था के समय 35 डेसिबल से अधिक की ध्वनि नहीं होनी चाहिए और दिन के समय 45 डेसिबल से अधिक नहीं होनी चाहिए। श्वसन के समय 10 डेसिबल की ध्वनि होती है और ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए हमने यहाँ पर लिख दिया है पॉइंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेफ्रिजरेटर में कौन सा गैस द्रव का प्रयोग किया जाता है? फ्रिज में कौन से गैस द्रव का प्रयोग किया जाता है? Ammonia, carbon dioxide, chlorine, hydrogen. तो यहाँ पर ऑप्शन सही होगा अमोनिया, क्योंकि अमोनिया बर्फ बनाने के कारखानों में शीतलीकारक के रूप में प्रयोग होता है। ठीक है, तो रेफ्रिजरेटर में भी शीतलीकारक के रूप में अमोनिया गैस का प्रयोग होता है, जो कि द्रव रूप में होता है। अमोनिया जल में विलय है और जल में घुली हुई अमोनिया को कहते हैं हम लिकर अमोनिया। ठीक है, तो अमोनिया ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, विटामिन बी की कमी से बीमारी होती है, कौन सी बीमारी होती है? सूखा रोग, रतौंधी, बेरी बेरी, टीबी। तो ऑप्शन सही है सी, बेरी बेरी रोग। विटामिन बी का नाम है, विटामिन बी को कई कैटेगरी में बांटा गया है, तो विटामिन बी वन का नाम है थायमीन, रासायनिक नाम, और इसकी कमी से होता है बेरी बेरी रोग। Vitamin B twelve, sorry, vitamin B two की का रासायनिक नाम है राइबोफ्लेविन। विटामिन बी थ्री का नाम है पैंटोथेनिक अम्ल। विटामिन बी फाइव निकोटिनामाइड या नियासिन कहते हैं। Vitamin B six pyridoxine. Vitamin B seven का रासायनिक नाम बायोटिन। विटामिन बी ट्वेल्व का नाम है साइनोकोबालामिन। ये फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके लिए हम एक अलग से आप लोगों को वीडियो बनाएंगे जिससे कि सारे विटामिन के रासायनिक नाम और उससे होने वाली बीमारी इजीली याद हो जाए। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन है, कौन सा रक्त वर्ग हर रक्त वर्ग वाले मनुष्य को दिया जाता है? क्वेश्चन नंबर नाइन, तो ऑप्शन है A B O A B, तो ऑप्शन सही होगा सी, रक्त वर्ग ओ। तो रक्त समूह ओ के बारे में हम जान लेते हैं। रक्त समूह ओ को सर्वदाता रक्त समूह कहते हैं, इंपॉर्टेंट। इसमें कोई एंटीजन नहीं होता है। आगे देखते हैं एंटीजन किसे कहते हैं। और ए बी रक्त समूह को हम क्या कहते हैं? सर्वग्राही रक्त समूह कहते हैं, क्योंकि इसमें कोई एंटीबॉडी नहीं होती है। और रक्तों की भिन्नता का मुख्य कारण होता है आरबीसी, लाल रुधिर कणिकाओं में पाई जाने वाली एक प्रोटीन जिसका नाम है ग्लाइकोप्रोटीन। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है लेकिन किसी और परीक्षा में, जिसे हम एंटीजन कहते हैं। क्लियर है? ये पॉइंट इंपॉर्टेंट था तो इसलिए हमने यहाँ पर इंक्लूड कर दिया। और रक्त समूह की खोज कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी। तो फ्रेंड्स ये रहे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट इसके बारे में। अगला देखते हैं। नेक्स्ट है, कौन सी गैस वायुमंडल के ओजोन स्तर को अपघटित करती है? तो ऑप्शन है chlorofluorocarbon, carbon dioxide, carbon monoxide, methane. तो ऑप्शन ए करेक्ट है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन के बारे में कुछ जान लेते हैं। क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसी जिसे कहते हैं, कार्बन, क्लोरीन, हाइड्रोजन और फ्लोरीन का मिश्रण होती है, मिलकर इससे बनी होती है। हाइड्रोजन जो है अगर नहीं ऑप्शन में दिया तो भी आप इसे करेक्ट कर सकते हैं। ये रेफ्रिजरेटर से, कालीन वगैरह से निकलती है और ये ओजोन गैस का क्षरण करती है, इसलिए इसे मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के तहत इसे बंद कर दिया गया है। तो ये रहे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। नेक्स्ट है, गैस एजेंसियों द्वारा सिलेंडरों में भर कर दी जाने वाली कुकिंग गैस है, किस फॉर्म में दी जाती है? वो गैस जो दी जाती है किस फॉर्म में? द्रव में, गैस में, ठोस में, घोल के रूप में। तो ये कुकिंग गैस द्रव के रूप में दी जाती है, तो ऑप्शन ए सही है। द्रवित पेट्रोलियम गैस जिसे कहते हैं हिंदी में और अंग्रेजी में लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, इसका शॉर्ट फॉर्म है एलपीजी। एलपीजी क्या है? हाइड्रोकार्बन गैसों का मिश्रण है। हाइड्रोकार्बन गैस है जिसमें हाइड्रोजन और कार्बन उप-, उपस्थित होता है। और एलपीजी में इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, एलपीजी में कौन कौन से हाइड्रोकार्बन पाए जाते हैं? प्रोपेन और ब्यूटेन हाइड्रोकार्बन गैसों का मिश्रण होती है, प्राकृतिक गैस मीथेन और इथेन का इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल रक्त कणिक, यहाँ पर एक मिस्टेक हो गया, लाल रक्त कणिकाएं शरीर के किस अंग में बनती हैं? आरबीसी शरीर के किस अंग में बनती हैं? अस्थि मज्जा, बोन मैरो, हृदय, गुर्दा, तिल्ली। तो इसमें है ऑप्शन सही होगा अस्थि मज्जा, ठीक है, बोन मैरो। भ्रूण अवस्था में, यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये जितने भी हैं एग्जाम में सभी पूछे गए हैं। भ्रूण अवस्था में कहाँ पर बनती है? यकृत और प्लीहा में, यकृत लीवर और प्लीहा स्प्लीन में।
और सबसे मेन चीज़ ये, इसमें लाल रक्त कणिकाओं में केंद्रक नहीं पाया जाता है। जो आरबीसी होता है उसमें केंद्रक नहीं पाया जाता, लेकिन एक अपवाद है, जैसे ये लाल रुधिर कणिकाएं हैं तो इसमें जो बीच में केंद्रक होता है जो पूरी कोशिका का संचालन करता है वो नहीं पाया जाता। लेकिन अपवाद है ऊंट और लामा दो ऐसे स्तनधारी जिसमें आरबीसी में केंद्रक पाया जाता है। और इनका जीवन काल कितने दिन का होता है? 20 से लेके 120 दिन तक, और डब्ल्यूबीसी का 2 से लेके 4 दिन तक। इनकी मृत्यु यकृत और प्लीहा में ही होती है, इसीलिए यकृत और प्लीहा को लाल रुधिर कणिकाओं का कब्र कहा जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर पूछा जाता है। और ये भी पूछा जाता है कि भ्रूण अवस्था में कहाँ पर बनती हैं, तो यकृत और प्लीहा में बनती है, इसमें केंद्रक नहीं पाया जाता है। और इनका जीवन काल बहुत पूछा गया है, 20 से लेकर 120 दिन तक, तो आप इन्हें नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, हमारे शरीर में पित्तरस बाइल कहाँ पैदा होता है? जो ऑप्शन में दिया है देखते हैं, यकृत, अग्नाशय, तिल्ली, गुर्दा। तो पित्तरस यकृत में पैदा होता है, लेकिन उसका स्टोरेज कहाँ पर होता है? ये होता है पित्ताशय में। पित्ताशय, आशय मीन्स घर होता है, तो पित्त का घर वो पित्ताशय होता है, लेकिन ये पैदा होता है यकृत में। यकृत मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। यकृत दो प्रोटीन का सेक्रेशन होता है उसमें, यकृत में पहले टिक लगा देते हैं, फाइब्रिनोजन प्रोटीन और हिपैरिन प्रोटीन। फाइब्रिनोजन जो प्रोटीन होती है रक्त का थक्का बनने में सहायता करती है, और हिपैरिन प्रोटीन शरीर के अंदर रक्त का थक्का न बने इसमें वो हेल्प करती है। पित्त की कैसी प्रवृत्ति होती है? क्षारीय होती है। इसका पीएच कितना होता है? 7.7 होता है। पीएच जब 7 से आगे बढ़ता है तो क्षारीय होता है, 7 से कम होता है तो अम्लीय होता है उसकी प्रवृत्ति। ठीक है, तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट था। अगला क्वेश्चन है, जीवाश्म किस प्रकार के शैल में पाई जाती है? तो जीवाश्म आग्नेय शैल, परतदार शैल, रूपांतरित शैल, कोई नहीं। तो ऑप्शन सही होगा बी, परतदार शैल में जीवाश्म पाए जाते हैं। जीवाश्म क्या होते हैं? करोड़ों सालों पहले जैसे परतों के अंदर उनके अंग दब चुके थे, तो उसी से जीवाश्म का निर्माण होता है। अवसादी चट्टानें परतदार होती हैं। और मेनली क्या होता है, जैसे ये है चट्टानें हैं, हाँ, अब यहाँ पर पेड़ पौधे या जीव जंतु इस तरीके से दबते गए ऊपर की तरफ और परत दर परत ऊपर उस उनके जमती गई, और इसी तरीके से जीव जंतु दबे रह गए और पेड़ पौधे। तो यहाँ पर एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, जो जीव जंतु दबते हैं और जो पेड़ पौधे उनसे अलग अलग जीवाश्म बनते हैं। जैसे वनस्पतियाँ अगर परत में इस तरीके से दब गई तो वो कोयले का निर्माण करती हैं, कोयला भी जीवाश्म ईंधन है। और जीव जंतु अगर उसके अंदर दब जाते हैं परत के अंदर या पहाड़ों या पत्थरों के अंदर, तो वो पेट्रोलियम का निर्माण करते हैं। लौह अयस्क, फास्फेट, कोयला और सीमेंट की चट्टान भी इसी में पाई जाती है।
चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ज्वार भाटा की उत्पत्ति का कारण है ए पृथ्वी का घूर्णन, ध्रुवीय उच्च वायुभार, चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण, अनियत वाही हवाएं। तो ऑप्शन होगा सी, चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण। हम जानते हैं कि चंद्रमा एवं सूर्य की आकर्षण शक्तियों के कारण सागरीय जल के ऊपर उठने तथा गिरने को ज्वार भाटा कहते हैं। अब इसमें से ज्वार किसे कहते हैं, भाटा किसे कहते हैं? वैसे ज्वार भाटा को हम टाइड्स कहते हैं, लेकिन ज्वार किसे कहते हैं? सागरीय जल के ऊपर उठने तथा आगे बढ़ने को हम ज्वार कहते हैं और सागरीय जल के नीचे गिरने तथा पीछे हटने को हम भाटा कहते हैं। और यहाँ पर एक चीज़ है, चंद्रमा और सूर्य का दोनों की आकर्षण शक्तियाँ लगती हैं, लेकिन चंद्रमा का जो ज्वार उत्पादक बल है, आकर्षण ज्वार उत्पन्न करने में, वो ज़्यादा होता है। क्यों? इसका रीज़न है क्योंकि चंद्रमा पृथ्वी के अधिक निकट होता है, इसलिए। तो फ्रेंड्स, ये रही कुछ इंपॉर्टेंट जानकारियाँ जिसे हमने आप तक पहुँचाई। और आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, जिससे कि हमारा कॉन्फिडेंस बढ़े और पता चले कि ये, ये मैटर कितना रिलेवेंट था। और फ्रेंड्स, आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you friends, मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर। पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, मुस्कुराते रहिए।